कि अधिया वेरी गूड मॉर्निंग आप सबी लोग अच्छे होंगे तो जो मेरे चैनल पर नए है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और यह देखिए मेरा बाबो बहुत रो रहा है और में दो आ पूजा बना हूंगी खाना मैंने नंकीं निकाला कटोरी में और पहले मेरे चाइब कर लेती हैं तो पहले चाय पी लेते हैं तो जब देने बाथी चावल रखा हुआ था फ्रेज में तो मैं प्यास टमाटर मठशा को काती हूँ और मैं इसे पहले फ्राइ कर लूँगी जीरा डालके तो अगर आपके भी आपको बासी चावल आपके घर में बचवा तो आप लोग भी इस तरीके से बना सकते हैं तो यह देखिए इसमें मैंने थोड़ी सी अद्रक घिस दी है तो टेस्ट अच्छा लगता है खाने में और तो इस तरीके से हम इसको लालकर लिंक हो अच्छे से फ्राइ करके और फेस में हम चावल को डाल देंगे तो यह मैं चावल बचे हुए चावल को डाल दूँगी तो आप लोग रात के चावल बचा हुआ मत फे किये जरूर से उसको आप अच्छे मतलब करके आप उसको बना के बहुत खा सकते हैं यमी एकदम टेस्टी लगता है तो हम लोग तो बहुत खाते हैं चावल बच जात मेरा फ्राई हो रहा है अब इसको थोड़ी दिर रख देंगा और इसमें हमें टेस्ट के लिए थोड़ा सा आप लोग मैगी मसाला भी चाहें तो डाल सकते हैं तो हम इसमें मैगी मसाला डाल देंगे और फिर इसको थोड़ी देर तीरी आंच में लाल होने देंगे तो मेरा चावल अच्छे से फ्राई हो गया है और मैंने मिक्स भी हो गया है इसमें मसाला तो ये खाने में एकदम टेस्टी और यमी लगेगा आप लोग भी ज़रूर अपने घर पे बना के खाईए अगर चावल आप के हाँ बासी बस जाता है तो वेश्ट मत करें उसे फेक ये नहीं इस तरीके से बना के आप उसे खा सकते हैं तो मैं जा रही हूँ खाने तो मैं आज एक वीडियो शूट करनी के लिए तैयार हुई हूँ और ये देखिए आज बकरीद भी है तो मैंने उसी का तोड़ा लुक है आप लोग मेरे वीडियो में जा के देख सकते हैं मैंने वहाँ पर डालूँगी और तो मैं जलती हूँ पहले बना लेती हूँ वीडियो को तो मैं मॉमोस खा लेती हूँ मेरा भाई लेकर आया है आप लोग भी खा लीजिए और यह देखिए मैं रेडी हुई थी अब मेरी वीडियो बन चुकी है तो मैं जार यह ड्रेस को चेंज करने तो आप लोग बताएगा मेरा नेकलस कैसा लग रहा है मेरा बाबु जूल जूल रहा है मस्ती में कि तो आज मैं वीडियो यहीं पार इंड करूँगी तो आप लोगोगों को मेंज वीडियो कैसे लगी तो प्लीज मुझे कमेंट करनके ज़रूर роinkा लगा होप कि आप सभी में वीडियो अच्छी लगी हो कि अगा अच्छी लगे तो प्लीज में चानल को सब्सक्राइब पिलिजे ताकि मैं आपको इसी तरीके से वीडियो आपको दिखाती रहूँ और जो है तब तक के लिए बाई